Jodha.
ये धारावाहिक किसी प्रकार की ऐतिहासिकता का दावा नहीं करता। तत्कालीन परिस्थितियों को दर्शाने के लिए आवश्यक और उचित नाटकीय रूपांतर किए गए हैं। ऐतिहासिक रूप से जोधाबाई के स्थान पर हरकाबाई, हीर कुंवर जैसे नाम इतिहास में प्रचलित हैं। ये धारावाहिक किसी भी सामाजिक परंपरा और पारिवारिक संबंधों का ऐतिहासिक दावा नहीं करता है। इसका उद्देश्य किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है।
बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की जय। शिवानी, आज तुम्हारा विवाह होने जा रहा है। अब तुम आमेर की राजकुंवरी नहीं बल्कि मुगलों की बहू बनने जा रही हो। जैसे जोधा ने मुगलों के आचार विचार नियमों का पालन किया है, हम आशा करते हैं कि तुम भी वो सब सीखोगी। तुम बड़ी भाग्यशाली हो कि तुम्हें मां दिखाने के लिए तुम्हारी जोधा जीजी पहले से वहां। जैसे बड़े जवाईसा ने जोधा को संभाला है, हम प्रार्थना करते हैं मिर्जा तुम्हें संभालेंगे।
आंसू पोछो शिवानी।
आप यहाँ?
क्या करें, मुगल सल्तनत की वजीर आलिया हैं हम, साथ साथ शहंशाह के बड़ी अम्मी जान हैं, इसलिए सियासत के साथ साथ महल के अंदर क्या हो रहा है इसकी भी खबर रखनी पड़ती है हमें।
इसका मतलब
सब देख लिया, सब समझ लिया। क्या है ना शहजादी, जब किसी लड़के का निकाह होता है तो वह अक्सर रोती है, पर कुछ देर बाद वो ठीक हो जाती है क्योंकि उसके साथ उसका शौहर रहता है जिससे वो मोहब्बत करती है। आपका मामला थोड़ा अलग है। आपका निकाह तो उसके साथ होने जा रहा है जिससे आप मोहब्बत नहीं करती, इसीलिए आपको देखकर हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि आपको ये निकाह नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ये निकाह करेंगी तो आपको अपना मजहब बदलना पड़ेगा, जो हमारे ख्याल से आपको पसंद नहीं आएगा। मजहब से याद आया, बेगम जोधा जब मुगलों से इतनी नफरत करती है तो उन्होंने आपका निकाह मुगलों में ही करने का क्यों सोचा? क्या आप अपनी जिंदगी यहां बिता पाएंगी? उस शख्स के साथ बिता पाएंगी जिससे आप मोहब्बत नहीं करती?
आप चाहती क्या है?
यही चाहते हैं कि आप ये निकाह ना करें।
परंतु
आपने स्वयं हमसे कहा था कि हम इस निकाह के लिए हाँ कर दें।
शिवानी, हम मान रहे हैं इस बात को कि हमने कहा था, लेकिन तब हमें आपकी मोहब्बत बचपना लगी। लेकिन आज जब हमने आप दोनों को मतलब सब कुछ देखा, तब हमें ऐसा लगा कि आप तेजवंत के अलावा किसी और से मोहब्बत कर ही नहीं सकती। आपके निकाह के बाद अगर ये बात सबके सामने आई तो हमारे मिर्जा हाकिम की जिंदगी तबाह हो जाएगी और हम ये नहीं होने दे सकते।
अब हम क्या करें?
कल सुबह किसी भी बहाने से आप तेजवंत के पास पहुंच जाइए, भाग जाइए उसके साथ यहां से।
दादी साहब, हमने मन्नत मांगी थी कि हमारा विवाह होने से पहले हम अम्बे माँ के मंदिर के दर्शन करेंगे और वहाँ पर सोने का हार चढ़ाएंगे। यहाँ आगरा में अम्बे माँ का मंदिर है, हमें वहाँ जाने की अनुमति चाहिए।
नहीं बेटा नहीं, हम तुम्हें वहां जाने की अनुमति नहीं दे सकते।
दादी साहब, शिवानी की इच्छा है तो जाने दीजिए ना।
जोधा, तुम हमारे रीत रिवाज अच्छी तरीके से जानती हो बेटा कि विवाह से पहले लड़की अब घर के बाहर नहीं जाती।
परंतु दादी साहब, अभी ना तो कंकण बंधन पूरा हुआ है और ना ही कोई रीत पूरी हुई है।
अच्छा बाबा अच्छा, तुम शहंशाह की बेगम हो, हम तुम्हारे विरुद्ध तो जा ही नहीं सकते।
हे भगवान, अब जोधा जीजी भी साथ जाएंगी, कैसे उनके सामने तेजवंत से मिल पाऊंगी?
शहंशाह का इकबाल बुलंद हो। आपके हुक्म के मुताबिक राजा भारमल साहब आ चुके हैं।
प्रणाम शहंशाह।
बैठिए। राजा साहब, हमें आपसे एक जरूरी मसलत करनी।
बात तो हमें भी करनी थी आपसे शहंशाह। ये ब्याह इतनी शीघ्रता में हो रहा है कि आपसे बातचीत करने का कोई मौका ही नहीं लगा, ताकि आपसे ये बात कर सकें कि लेन देन में क्या होना है। हम शिवानी और मिर्जा हाकिम के विवाह के उपलक्ष्य में कुछ भेंट देना चाहते हैं।
क्यों शर्मिंदा कर रहे हैं राजा साहब? अपनी बेटी की शादी में हम जो चाहे तोहफे दे सकते हैं, वो पूरी आपकी मर्जी। पर फिलहाल तो हमें एक सियासी मामले पर आपसे मशवरा लेना है। क्या आप हमारे वालिद की जगह हैं और हमारे सबसे खास मनसबदार?
आदेश कीजिए शहंशाह।
राजा साहब, जैसा आप जानते हैं, मुगल सल्तनत फैलता जा रहा है। हमारा एक बहुत बड़ा सूबा है जिसका काम कायदे से नहीं हो रहा है। इतने बड़े इलाके की हुकूमत के लिए हमें एक हुक्मरान चाहिए। हमने बहुत सोचा और पाया कि इसके लिए आपका सबसे बड़ा बेटा भगवंत दास बहुत माकूल है। हम उसकी बहादुरी, उसकी वफादारी से वाकिफ़ हैं और उसकी सियासी समझ भी बहुत अच्छी है। अब बस हम ये जानना चाहते हैं कि क्या आपको ये मंजूर है?
आपका आदेश सर माथे पर शहंशाह। आपका बड़प्पन है कि इस पद के लिए आपने भगवान दास का नाम चुना, किंतु आप अच्छी तरह से जानते हैं कि आमेर राज्य का सारा कार्य भगवान दास ही संभालते हैं। वो आपके मनसबदार भी हैं और वहां का उत्तरदायित्व भी उन्हीं के कंधों पर है। हम चाहते हैं कि ये जिम्मेदारी आप अपने छोटे भाई को दें। वो शूरवीर हैं, योद्धा हैं, आपसे बहुत स्नेह भी रखते हैं और जहां तक हमारी जानकारी है उनकी राजनीतिक समझ भी बहुत गहरी है। हम चाहते हैं कि विवाह में भेंट स्वरूप ये पद आप उन्हें दे दें।
माशाअल्लाह, जैसी उम्मीद थी आपने हमें वैसा ही मशवरा दिया। आपसे सलाह लेने की सोच हमारी गलत नहीं। हम आपके शुक्रगुजार हैं राजा साहब, और आपके तजुर्बे की कद्र करते हैं।
धन्यवाद।
आदाब।
ये लो। और हाँ, ख्याल रहे किसी भी किस्म की कमी नहीं होनी चाहिए। हमारे देवर का निकाह है और हम चाहते हैं कि राजवंशियों को शिकायत का मौका नहीं मिले।
आदम खान, कहाँ ध्यान है आपका? यहाँ वहां क्यों देख रहे हैं आप?
हमें तो ये समझ में नहीं आ रहा कि हम इस जश्न में शामिल क्यों हैं।
कितनी बार बोला है आदम खान आपको, समझने और समझाने का काम आप हम पर छोड़ दें। आप उतना ही करें जितना हम आपको करने के लिए कह रहे हैं। और इस वक्त हम आपको कहते हैं, अपने चेहरे पर मुस्कुराहट लाइए और जश्न में शरीक होइए।
आप भाईजान, हमारे यहाँ आने का सिर्फ इतना ही मकसद है कि आज हमारे भाई का निकाह है और हम खुद उसे तैयार करेंगे।
निकाह करने जा रहे हो मिर्जा, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, इसलिए हम तुम्हें एक सलाह देते हैं, ध्यान से सुनना। निकाह के बाद तुम्हारे घर में फिर चाहे तुम्हारी अम्मी जान हो, तुम हो, तुम्हारे बच्चे हो, तुम्हारी बेगम हो, तुम्हारी बहन, अगर तुम इनमें से किसी को भी खुश नहीं रख पाए तो तुम अपनी रियाया को खुश नहीं रख पाओगे। क्योंकि भाई बादशाहत की शुरुआत अपने ही घर से होती। क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो? मिर्जा, निकाह के बाद लड़की विदा होती है, लड़के नहीं।
ऐसी कोई बात नहीं है भाईजान। जो जुबान आपने हमें बचपन में दी थी वो वादा आपको आज तक याद है। बस यही सोचकर आंखें भर आई भाईजान। जानते हैं कैसे आप हमें शमशीर चलाना सिखाते थे और, और हम।
ऐसे नहीं मिर्जा, इसे तिरछे करके पकड़ो, एक पाव पीछे। यूं समझो ये शमशीर तुम्हारे जिस्म का हिस्सा है।
मगर भाईजान अभी हमें जंग पर नहीं जाना।
लेकिन एक दिन तो जाना ही होगा ना, इसीलिए आज हम तुम्हें तलवारबाजी सिखा रहे हैं और हम चाहते हैं कि उस दिन पूरी यकीन और फलकार के साथ तुम्हें तैयार करें। और उससे भी ज्यादा खुशी हमें तब होगी जब तुम्हें निकाह के लिए तैयार करेंगे।
भाईजान आप कभी जंग की बात करते हैं तो कभी निकाह की। हमारा पहले निकाह होगा या जंग?
वो तो हमें भी नहीं पता। हाँ, जब तुम्हारा निकाह होगा ना, हम तुम्हें तैयार करेंगे।
हमें वो वादा बखूबी याद है, इसलिए तुम्हारे निकाह के मौके पर हम खुद तुम्हें तैयार करने चले आए। और हम तुमसे एक और बात कहना चाहते हैं। आगरा से कुछ ही दूर एक रियासत के हुक्मरान का ओहदा खाली है। तुम्हारे निकाह के मौके पर तुम्हारे तोहफे के रूप में हम तुम्हें उसे देना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि तुम उसकी भागदौड़ संभालो। आपके निकाह के लिए चलें? आओ।
मोती, दासियों को कहकर पूजा की आवश्यक सामग्री मंगवा दो। तुम यहाँ पर रहना दादी साहब के साथ, काम में उनकी सहायता करवाना।
जी जी, अब बहुत उत्साहित है ना?
हाँ है, क्यों ना हो, आखिर अंतिम बार अपनी बहन के साथ मंदिर जो जा रहे हैं।
अंतिम बार?
हाँ अंतिम बार, विवाह के बाद तो अपनी देवरानी के साथ जाया करेंगे ना मंदिर।
कान्हा की सौगंध शिवानी, हम तुम्हारे लिए बहुत प्रसन्न हैं, क्योंकि तुम्हारे संबंध का आधार राजनीति या बल नहीं, प्रेम है। और प्रेम की नींव सबल होती है, कोई उसे हिला नहीं सकता।
कान्हा, हम भी जो कर रहे हैं अपने प्रेम को बचाने के लिए कर रहे हैं, हमें क्षमा कर देना।
जो भी मांगना है हमारे कान्हा से मांग लो, मना नहीं करेंगे। बहुत विशाल हृदय है इनका।
आप नहीं जानती जीजी कि हमने कान्हा से क्या मांगा है। हमें क्षमा करना, तो आपके हृदय को ठेस पहुंचेगी।
प्रणाम।
कल तुमने अपनी भाभी जान को देखा था मिर्जा? कितना अलग अलग दिखती है ना। कल बिल्कुल खालिस मुगल लग रही थी और आज फिर से राजवंशी।
आप कुछ भी कहिए भाईजान, लेकिन दोनों ही लिबासों में हमारी भाभी जान की शान कुछ और ही है, एकदम बेजोड़।
बेजोड़ तो आज आप लग रहे हैं देवर जी, सच में बहुत अच्छे सजे सवरे हैं। और आपके मुकुट पर जड़ा ये हीरा आपकी शोभा और अधिक बढ़ा रहा है।
दरअसल आज हमें खुद <clears throat> भाईजान ने तैयार किया है।
शुक्रिया मिर्जा, तुमने ये बात साफ कर दी, नहीं तो आज ही तारीफ हमें सुनने को नहीं मिलती।
क्यों नहीं मिलती? जो प्रशंसा के योग्य है वो है।
तो आपका कहना है कि जो तारीफ के काबिल है वो है। उस लिहाज से हम कहेंगे कि कल आप भी बेहद खूबसूरत लग रही थी मुगल लिबास में। खैर, जब आपको न्योता दिया जाएगा तो आप शिवानी को लेकर निकाह के लिए पहुंच जाइएगा।
विवाह में अभी कुछ समय है। शिवानी ने मन्नत मांगी थी कि विवाह से पहले वो अम्बे माँ की पूजा करना चाहती है, उनके दर्शन करना चाहती है। यदि आपकी अनुमति हो तो क्या हम शिवानी को मंदिर ले जाएं?
मन्नत इनकी है, हमें कोई एतराज़ नहीं, आप जा सकती हैं।
धन्यवाद। और देवर जी, आप थोड़ी देर और प्रतीक्षा कीजिए, बस कुछ ही समय की बात है। इसके बाद तो शिवानी को जहाँ भी जाना होगा आपको ही लेकर जाना होगा।
हमें क्षमा कर देना बापू साहब, कदाचित ऐसी विदाई लिखी थी हमारे भाग्य में। हम तेजवंत के साथ भाग गए, ये जानकर आप सबको ठेस तो लगेगी, परंतु हमें विश्वास है कि आप लोगों को हमारा और तेजवंत का साथ भाएगा नहीं और हम तेजवंत के बिना जीवित नहीं रह पाएंगे।
क्या बात है शिवानी, तुम्हारी आंखों में आंसू क्यों? अरे पगली अभी क्यों रो रही है? अभी विदाई थोड़ी ना हो रही है, विवाह में कुछ समय है।
नहीं जीजी, वो बस विदाई का सोचकर आंखें भर आई।
चलो अब शीघ्रता से बैठो, विवाह के लिए जल्द ही लौटना है ना। चलो शिवानी, हमारे भाग्य अच्छे कि सही समय पर पहुंचे। देखो अभी घड़ियाल की आवाज सुनाई दी, आरती प्रारंभ होने वाली है। तुम्हारे नए जीवन के प्रारंभ पर माँ का शुभाशीष मिलने वाला है। चलो।
जोधा बेगम और राजकुमारी शिवानी कहाँ गई?
अम्बे माँ के मंदिर में गई हैं दर्शन के लिए, आती ही होंगी।
अब आएगा खेल में मजा। शिवानी वहां बेगम जोधा को भी ले गई है। ये हमारे हक में और भी अच्छा हुआ।
जल्दी से ये निकाह की रस्में खत्म हो ताकि हमें शहंशाह के करीब जाने का मौका मिल सके।
तुम्हारी कृपा से है सब जग उजियाला, तुम चाहो तो बंजर भी है हरियाला, तुम ही बस अपनी एक मात पिता भ्राता, दया करो जगदम्बा।
हम मंदिर की परिक्रमा कर कर आते हैं।
जगदम्बा, दया करो जगदम्बा। तुम्हारी कृपा से है सब जग उजियाला, तुम चाहो तो बंजर भी है हरियाला, तुम ही बस अपनी मात पिता भ्राता, दया करो जगदम्बा, दया करो जगदम्बा, दया करो जगदम्बा।
ये क्या, ये कुंवरी शिवानी किसके साथ जा रही है? हे अम्बे माँ।
शहंशाह, निकाह का वक्त हो गया है, दुल्हन को निकाह के लिए बुलाइए।
मौलवी साहब, वो अपनी मन्नत पूरी करने मंदिर गई हैं, हमें थोड़ा सा इंतजार करना होगा।
जी शहंशाह।
शिवानी कहाँ चली गई?
शिवानी कहाँ है?
कुंवरी तो परिक्रमा करने के लिए कहकर गई थी, आती होंगी।
क्षमा चाहती हूँ बेगम साहिबा, मैंने कुंवरी शिवानी को किसी के साथ घोड़े पर बैठकर जाते हुए देखा है।
शिवानी, शिवानी, तुमने उसे रोकने का प्रयास क्यों नहीं किया?
जब मैंने उन्हें देखा तब तक वो बहुत दूर निकल चुके थे।
विवाह का समय हो रहा है, शिवानी किसके साथ जा सकती है ऐसे? हे अम्बे माँ, ये सब क्या हो रहा है?